हेलो फ्रेंड नमस्ते मां तपायर लाए आज बीएसी फर्स्ट यर को और्गेनिक केमेस्ट्री को अलकेन चेप्टर बाट अहले सम्मों सब बंदा बढ़ी क्विशन सब बंदा धरी पटक सोधी एको क्विशन हरू रतेसको एंसर पनी लेखेरा लाई सकेको चू तपायरू तेसला यली ध्यान दी रहेरनू होला मा तेसला यली कुन-कुन क्विशन हरू छा मा तेसला यली पढ़ेरा तपायर ला सुनाए दिन चू वाट आर कनफर्मेशन और वाट इद कनफर्मेशनल आईसोमर राइट इन दिटेयल विद रिफेरेंस तो इधेन यहटा कुशन भायो एसाई लाई फ्यरी भांचा वाट दो यू मीन बाई कनफर्मेशन और कनफर्मेशन फ्यरी एसाई कुशन लाई फ्यरी अरको फम आपनी सुदिया को चा राइट दिफेरेंस बीट्वीन कनफर्मेशन और कनफिग्रेशन आथवा वाट इस दिफेरेंस बीट्वीन कनफर्मेशन और कनफिग्रेशन फ्यरी एसाई लाई पनी अरको टम बाट शुदे चा वाट दो यू मीन टर्म्स कनफर्मेशन और कनफिग्रेशन येस पर कारले यो कुईशन लाई गुमाए रहा सुधी रहे को हुँछा जस्पदे मैं यहां दुईटा लेखे को छू रहा तिती सुधा पनी अब इसको एंसर कसरी लेखने मादा खेरी अब मैं यहां बटा लेखी सके छू तपाई रू धियान दिये रहा है नूँ हला the compound having same molecular formula but different arrangement of atom or groups which can be converted into one another by rotation about single bond are called conformers conformers and phenomons is called conformal conformational isomer तेस पाची यू मेले काटे को चुए तेस पाची इन इथेन मलकूल CH3 CH3 the two carbon two carbon atom are bonded by a single covalent covalent bond these two tetrahydrol methyl group can rotate about the carbon carbon bond axis welding several arrangement the two extreme arrangement of ethane can be represented as तेस पाची है मेलाई योटा अलिकती माख को पिला इस तो गर दियू तेस पाची है मेलाई यो जो नोटा figure छा त्यू फिगर बनावनों परने हुंचा यो फिगर बनावनों परने हुंचा तेस पाची यो लेखनो वाला confirmation and it is confirmation भयो तेस पाची configuration refers to the three dimensional arrangement of atom that characterized a particular compound the relative relative position of the atom in molecules can be changed exclusive and for foreign new chemical bond forming new chemical bond hence configuration of molecules means yeah what I know like hence configuration of molecules is the Permanent geometry that result for the spiritual arrangement of तेस पाची अली उता छा अरकूर पेजमा एशाइक को its bond तेस पाची फोर एक्जाम्पल दी और वन लाटिक्स आर कन्फिगरेशन आफ लाटिक एशीड लाटिक एशीड लाटिक एशीड को अरिक नर्पिस गट्षे बा। देर इपर शो येक कुशैन चार जो देरे पाची सो देरे Запर Parcel देरी अली प्रेश्ता कंफिगरेशन धिष अधिगरेशन देरेत साम्धिवरेशन formula and their relative stability order with potential energy diagram तेस परची असा इलाई अर्कु तरीका लेशो देचा रोड़ दिप्रेंट confirmation of N-butane using Neumann projection formula and show which one of is the most probable confirmation why anti-conformation of N-butane is more stable than Gauss confirmation explain draw the different confirmation of N-butane and compare their stability what are confirmation of N-butane and determine the stability येति येसा एक्विशन लाई येसा री घुमाया रा सोधिये कुण छा येसमा पनी अब अजही तरीका ले पनी घुमाया रा सोधिये को थियो जुनकी मेले येसमा include गरे को छाई ना तरह N-butane भनने कुरा वाटा हमें ले बुजी राखनों को जाई confirmation of N-butane भनने कुरा अन्देर stability येस्टाबिलीटी ये नो मैं प्रोजेक्शन्स भने रा भने रा भने रा भने रा थेस्पछी येसको मेले एंसर लेके चूँ दो कंफर्मेशन ओफ N-butane आर अन्दी कंफर्मेशन गोस कंफर्मेशन पार्शियली एकलिप्स्ट कंफर्मेशन और फुली एकलिप्स्ट कंफर्मेशन एती भाय है ना तेस्पची मेले एता लेखे चू द्यान देरा है नोला यो तपायर ले फिगर बनानों परने होंचा एंटी कंफर्मेशन को पार्शियली एकलिप्स्ट कंफर्मेशन कोस कंफर्मेशन फुली एकलिप्स्ट कंफर्मेशन है आप मेले कंफर्मेशन लेखना छोड़े चू त पाया रोलेखी लिए ना एंटी कन्फरमेशन है तेस पच्छी फीगर ओ यो सिहर्स प्रोजेक्शन फर्मुला जस्ताई माइले यता बने के बन्चा बन्चा बन्दा करी यो नुमान प्रोजेक्शन फर्मुला यो ना सोधे रहा यो सिहर्स प्रोजेक्शन फर्मुला पनी य तेसे बेला ताप आएले यो मात्र सोहर्स हेराओदा पनी भाही हाल चा तर अबने यो दूइटेई ने हेराओनू कुणे पनी सोधा दूबै राओनू नाइ बेटर हुन चा ते बेला अबा यो सोहर्स फर्मुला भाय एक चुटी अलाही मेले ठूलो पूस गरे रहाएदी ज प्रिक्शन फर्मुला भाय थेस पच्छी अब एसाई को अली अगाड़ी एर नहीं हो ला यू अचा रोटा ग्राफ सा जुनकी फीगर है ना पोटेंशियल इनर्जी चार्ज डियूरिंग रोटेशन एबाउट कार्बन-कार्बन-कार्बन-कार्बन-कार्बन-कार्बन-क उल्यूरिंगेट में ना ब्राइक फिर न फैनल अफ एन्बीटन यू का टेकुसला तेश्पची दॉर्टर अस्टाबलीटि अफ कंफर्मेशन अफ एन्बीटन ओपयो थे एंटी कंफर्मेशन अटी को एंटी गऊसर पर्शेल एक्लिप्श पुली सबादा बड़ी पार्शियल चाह तेस बची फुली एकलिप्स यानिके सब बन्दा लेस स्टेबल भने को फुली एकलिप्स लाहब अब बिकाज भने पची सोधा खेरी पन्याम अव्तियसको स्टाबली चाह उनकी लेखने तो डिदेर्माइन दरी रिलेटिव एस्टाबलीटी अफ कन फर्मेशन अफ अन्वीटेन ट्रस्नल एस्टेरिक एस्टेरिक एस्टेंड है फू बीकॉंज एस्टेड एंगल एस्टेन छाख़े अन डाईपर लिवड्य एस्टेर द कन फर्म्मेशन है कांहिए फुल्य एकलिक कन फर्मेशन है जासमा अन्हस प्ल मोरें सहबद दैनिक पर्मेशन इच पर यह ओन्चा तोरेश्ट तोरेश्नल लश्ट्रेश्च प मैं स्टेवबffar MHA- uh तोरेश्च प्रिशनल लश्ट्रेश्च एट शाज सांड्रकरणगाव ब断ानि लश्ट्र कभाहिव इस्ट्रण लवेकर М सब वंदा कौम चार्ट बढ़ा टॉडिशनल एकलिप्स खोला तरेखल्च पहले सब बड़ी एकलिप्स काम चाय जरेगे। of traditional strain and has less steric strain than the partially strain and has less steric strain than the partially eclipse confirmation. 4-nomer मा है नुवाला, the anti-conformation is free of both steric and traditional strain hence it should be the most stable. यो कि सब बन्दा बड़ी स्टेबल हुँचा किना कि यो संगा free of both steric and traditional strains यो दुबाई strain बटा फ्री हुँचा तेही भायर है तेस पाची एसाई को एच चेप्टर को अरको कुईशन छा explain with potential energy diagram explain with potential energy diagram for the endothermic and exothermic reaction specifying the sing of del H in each case 258.64 में यो कुशन वो दियो को दियो गिव level energy profile diagram for the exothermic and endothermic reaction यो पनी धरी पटक सो दियो कुशन चार्पांच चार्पांच चाक तेसको अवा अली answer arrow satiru in exothermic reaction heat is liberated in surgery reaction and reaction the potential energy of reaction is the potential of the potential energy of reaction is more than of product of shown in figure see figures in believe one is one in future in a copy of another two the amount of heat released denoted by del H equal to the difference between potential energy of reaction of reactant of reaction reactant of reactant and product in this reaction del H is equal to del H product minus del H reactant है तेसबच्ची इसको में ले उता पर देल इक तेहरा है तहरा है तो फ़ोर एक्सु थर्मिक reaction del H reactant यो करने यो साइन दीने ग्रेटर देल H product since del H equal to minus V तेसबची हमेर ले यो जुन चा डियाग्राम चा प्रूदेंचल इनर्जी को यो बनावनु वाला तेसबची और को छा इन एक्सो थर्मिक reaction heat absorbed from surrounding को छा जुनकी यो चा डाइग्राम यो बनावनु वाला तेसबची इन सच रियक्शन दी the potential energy of product is greater than that of react reactant the heat of reaction is equal to the एता चाहे equal to the difference between potential energy of reaction and product del H equal to your del del H product minus del H reactant for the thermic reaction del H product you are greater than del H reactant since del H is equal to positive यो भाया तेसबची आवा यूटा आज एक्विशन चा यो पनी च्छो चोटी जाती यू सुदी ये को चाहे so how so your so your familiar so you enjoy yeah you are in a so you familiar with the term greenhouse effect तेसे लाए फेरी अली क्विशन घुमाय रहा how do you mean by the term greenhouse effect यो क्विशन लाए पनी चाह चुटी जाती शुदी ये को थियो मेले है रहे हाई ना तेसे बाहरा इसको एंसर पनी मेले लेखे चुए यहां तपाइरो ध्यान दी रहनु वला दा हीटिंग आफ अर्थ दू ट्रापिंग आफ इंफ्रारेड रडियेशन रिफ्लेक्टेट फ्रॉम और्स सर्फेस बाइ सियो टू लेयर इन दा अवाल देसे ना ट्रापिंग प्लापिंग राणीर विल्लेक्ट नो द्विल लाई वीट रेविजर लाई रिव भीड इन इंफ्रार 12 अब्स थार इंद राणीर्ड फे लाई तु श्याना ठाड़ हर लाई रखे पनी आटमस्फेर पाइर्वाइर थियो एस्टे ना टो the CO2 layer and fall on the surface. The infrared rays reflected from Earth's surface has longer wavelength and are absorbed by the CO2 layer. This global warming is known as greenhouse effect. The principal greenhouse gas are chlorofluorocarbon, methane and CO2. This greenhouse effect is necessary for the existence of leaving wall due to greenhouse effects. CO2 gas in the atmosphere does not allow the long wave to go out of the atmosphere. It keeps the earth warm. Production of layer concentration, construction of chlorofluorocarbons and burning of fossil fuels cause flowing adverse effect. Melting of polar ice cap sturdy increases in temperature of Earth, climate change, the change on biological activity of ocean and and cropping pattern. Out of primary, secondary and tertiary free radical which is the most which is the most stable and y. justify the stability order of the free radical is 30-20-10-CH3 with appropriate, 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 you will be nature. This is the answer. How do you know? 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 The other question, how do you know? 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 energy content of third radical is lowest the order of stability of free radical is you mayotapaila sile abha hamile aapno language ma in in one word because the the because methyl radical e the because the methyl radical contain highest in sorry because methyl radical contain highest energy but third radical contain lowest energy so that third radical is more stable than methyl athubha primary radical as a sugari milayara lehda uncha hai na sathiru test pachi tapayarule a jayi question lie yaha arko question theribane cha what major product do you accept from the flowing reaction you can here wamjeyo qi shayangoni chamele karik shinaki nagi eki iyo eki tiensu day cha eahrinu do 19 do 26e ki tini choati shou dayeth yo teti bear iamayenai acheru henna is cool reaction a varon cha molayayana gariyض gentle tepearole handi leher yame yola ka pa ee bakar lane parik padini bluzhnu bala